मेरा नाम नर्शी ग्रेवाल है मैं अर्याना का रहने वाला हूं रोतक का और जब ये बिजनिस को देखा था तो मैं फोज में नोखरी करता था आजे उल्डार क्लर्क की आर्मी मेडिकल कोर में और बिजनिस को देखने के बाद मुझे लगा मुझे लगा कि इसको करना चाहिए और मैंने दो बाते सोची अगर मैं इसको करता हूं तो क्या हो सकता है और नहीं करता हूं तो क्या हो सकता है तो मैंने एक बंदे से चला ली में बोला यार बिजनिस तो बढ़िया लग रहा है ये इसको करना चाहिए और नहीं करना चाहिए मेरे को हान नामा जबाब चाहिए यस और नो में और जिसके भी मतलब मुझे जबान है सारे लोग यस या नो बोलेंगे अगर किसी पाई बेन के मुझे तकलीब है तो गर्दन इलाएगा ठीक है इला सकते हैं यस और नो तो दोस्तों मैंने सोचा अगर मुझे नुक्षान इस यस और नो लाखों रुपे महिने कमा सकता हूं यस और नो बढ़िया गाड़ी चला सकता हूं यस और नो बढ़िया घर बना सकता हूं यस और नो बीबी का असली असली असमेंड जो मर्द बीबी का असली मर्द कोन होता है जो उसकी ख्वाइस पूरी कर दे यस और नो और बच्चों का बच्चों का असली पापा कौन होता है जो जो बोले उनको दिला दे यह सर नो तो मैं बोला अच्छा बच्चों का असली पापा बन सकता हूं भीवी का असली मर्द बन सकता हूं मापापका अच्छा बेटा बन सकता हूं और गाड़ी बंगला सारी चीजों का इ वहिच चडज़ा पांडे हम आपके पेछे हैं तो मैंने रिस्क ले लिया और मैंने इसमें काम करना सुरू किया जब गाम करना सुरू किया तो सुरुवात में मैंने सोचा था कि जिसको भी बताऊंगा और जरूर समझ बढ़ाएगा क्योंकि मैं समझ गया तो मेरे जैसे समझदार और भी है इस दुनिया में यह सुर नो लेकिन जैसे ही पांच लोगों को बताया पांचों के पांचों ने मना कर दिया मेरी हवा निकल गी और मैंने अप्लाइन से बात की कि सर पांच लोगों को बताया था सब ने मना कर दिया जरूर उनको दरन्यबाद देना चाहूँगा शिलूट करना चाहूँगा दिल से कि उन्होंने मुझे प्लान दिखा दिया अगर प्लान नहीं दिखाया होता तो सायदम आज स्टेजबे नहीं होता और वो कोई और कोई नहीं है वनन अल्ली एस सिस्टम के और ट्रिपलेस के मिस्टर ओम प्रकाजी में चाहूँगा उनके लिए एक जोड़ना तालिया हो जाए दो तो जोड़ना तालिया थांकियो थांकियो उन्होंने मेरे अप्लाई ने पूछा करे वाल जी कितने को प्लान दिखाया मैंने बोला सर पांच बला क्या हुआ पांचों ने मना कर दिय जा दो जाते थांचों में मुछाँ बना मैं तो बूला एक्सो बीश क्रोड में सपांच गठाओ कितने मच गए मैंने भोला अबीश क्रोड में सा उधो प्रग्ते कंगे या सुरन जिद्दमी घजाया ने में उन तुक्त मेंड़ा ने एक्सो बीश करोड या absorption मैं लिएग है कही तो चंदा नहीं करना बिल्कुल और आप बताओ लोगों को मैंने बोला सरो यमीं करते तो क्या करूऊ बंढ भार यह गया करता हैा नहीं करता है त comprendre प्रव लोगों को प्लान दिखाना और लोगों काम है अधार ना करना बास तू इंग ही बात कर लें दिल में कि आए त वंटेमेंट और और हिंदेंगा नहीं Virgin 1 और ज स्वाय कोरा हुथ नहीं तो नेक्स्ट करनेसे अगर डायमेंड मंथा है तो बनने छीए कि नहीं वननेласт tiet कि बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए यस और नू कितने लोगों लगता बनना चाहिए एक बार हाथ कड़े कर रोकर देखा थैंक यू और दोस्तों उची टाइम पर मैंने बोला सर से सर ने बोला ग्रेवाल जी बात समझने की है थोड़ी सी अगर आप बात समझ लेते हो त तो कोई माई कालाल कोई इस दुनिया का हवा पानी आपको डायमेंड बनने से नहीं रोक सकता मैं बला वही बता पहले कौन सी बता दे जिससे हम डायमेंड मन सके यस और नो तो उन्होंने एक बात बोली आप धान से सुनना पला आपने दो चार को पांच को दिखा दिखा और बात खतम समझते हो आप यह कोई 100 मीटरी की रेस थोड़ी है कि आप उदर से उदर दोड़े जीत के तो ठीक है नहीं तो हार गए यह तो भईया मेरतन रेस है कैसी रेस है आप दोड़ते रहो फिर पानी पीलो फिर दोड़लो फिर पानी पीलो फिर दोड़लो कोई मना क करता दूसरी बात कम समय में ज़हादा लोगों को प्लान दिखाना है मैंने बहुला वो कैसे तुन्होंने एकि चमपल दिया कि आप लोगो ने गोली सुना होगा गोली कंचा कंकी या कंचा या जो भी है गोली सुना और बोला एक गड़ा होता है उसको क्या बोलते है क्या बोलते है तो और आपके पास गोली है Kan चैनी और आप डालों के दूर खड़े होगे मैं अब बहुत्ट करेंगे हो कि अगरेगा ट है ₹ी है तूर अगर आपके पास दो गोली है दो कंचे है तो अब फेर आप डाल दोगे ने बोला सर फेरी भगवान का नाम लेना पड़ेगा दोने मैं इसे डल भी सकता है नहीं भी डल सकता है लेकिन बोला ग्रेवाल जी अगर आपके हाथ में 100 गोली हैं कितनी गोली हैं सो कंचे हैं सो कंची हैं और अगर आपने सो कंचे उस पिल में फैकोगे तो दो चार डल जाएंगे किनी डल जाएंगे मैंने बोला सर सलाख बंद करके फैक हुगा तो भी दो चार तो डली जाएंगे ये सुन में ये सुन में डल जाएंगे किनी डल जाएंगे तेंक्यों मैंने बोला सर डल जाएंगे आप लोग बताओ डल जाएंगे नहीं पर बोला डुना किसका ग्रेवाल जी बजार में कंचो की कमी है क्या पकड़ पकड़ के डालते जाओ ये प्लान जो है आपका बेओ गड़ाई है उसमें लेला के डालते जाओ सो पचास डालो ग होगी और आपका काम शुरू हो गया मैंने सोता ये फार्मूला था बढ़िया है अपना ना चाहिए कि नहीं अपना ना चाहिए ये सोड़ने लेकिन लोग उसी टाइम पर दिमाग लगाना शुरू करते हैं उसी टाइम पर आप लोग ने सुनी होगी मैं आज फिर सुना उसकी कानी सुनी होगी लेकिन मैं आज जरूर सुनाओगा एक चिडिया के तीन बच्चे थे और उनको उड़ना सिखाना था तो उचे पेड पे पर पाड़ी के उपर एक पेड था उस पे लेगे गई चिडिया और उनको बोला पाड़ी पेड पर से धक्का मारती थी ताकि यह उड़ना सीख ले तो पहले बाले को चीडिये को बोला बच्चे को बोला चीडिया ने चीडिया जो मा थी उसने बोला बेटा ऐसा है मैं आपको यहां से दक्का मारूंगी आप एक वेग से स्पीड से नीचे की तरफ जाओगे लेकिन आपका काम के वर लेकी है बंक हिलात फोर्स खीच रहा था नीचे की तरफ तो नीचे जा रहा नीचे जा रहा और बच्चा डरने लगा उसने सोचा यार मैं तो नीचे जा रहा हूं गिर जाओंगा गिरूंगा तो मर जाओंगा मुझे लग रहा मम्मी कुछ बताना बूलगी और मुझे कुछ और करना चाहिए तो उस टाइम पे अपंग हिलाने के वावा और क्या कर सकता हो एक काम कर सकता हो पंग हिलाने बंद कर सकता है और उसने बंद कर दी एगो टबक धेम बर गया अधा That make sure दूसरे बच्चे को समझाया बोला देख पहले बड़ा गया तुने देख लिया बीच में रुगया पंग लाने से अभी तू रुखना नहीं बेटा पंग लाते रहना एक स्पीड तक नीचे जाओगे पंग लाते रहना एक एसी सिच्वेशन आईगी आप स्टेबल हो जाओ और फिर पंग लाते रहोगे तू उड़ जाओगे तो दूसरे ने भी चलाग लगाई और पंग लाया एक स्टेज के बाद काफी नीचे चला गया और डरने लगा गपराने लगा और फिर पंग लाता रहा हमत करके तो ऐसे स्टेबल चलने लगा और उसी टाइम पर उसको और करना चाहिए और और करेगा तो क्या करेगा पंग लाना बंद और ओट अपक गयार मर गया तीसरे वाड़े बच्चे को बोला कि बेटा दो बाईयों का देख चुका है तूह हाल अभी तू पंग लाना बंद मत करना अगर तू पंग हिलाता रहेगा तो फंग का इसका मतलब ये है मैंने जैसे जोंगिया है हमारे लूहे से जोंगिया मैंधी ठीड हमें को मीडिर लगा हम भी नीचे की तरफ गिरे हम भी मतलब भी नीचे की तरफ अब ग्रेविटेशन भोर्च जब ओरों बच्चों के लिए काम किया, वो हमारे लिए भी काम किया, लेकिन अपला इनने, बोला बेटा, पंग हिलाते रहना, क्या करते रहना, पंग हिलाते रहने का मतलब, प्लान दिखाते रहना, और हर एक मीटिंग में जाते रहना, प्लान लेकिन दोस्तों हम लगे रहे आगे आगे थोड़ा सा रजल डिकलना सुरू हुआ लेकिन जैसे ही रजल्ट आपके निकलते हैं या किसी के भी निकलते हैं तो उसका फिर ग्रेविटेशन फोर्च काम करता है मेरे साथ भी काम किया क्योंकि पहले जमाना ओर था अभी जमाना पदलता रहता है अभे मैने जैसे ही मुझे थो डिडी मिले एक दिन उसी तन मैं बेंक में गया डिडी पनाने के लिए मैंने भारंबर्क दे दिया और पैसे देदि हुसने थपाँ मारकर रशीद देदी और मेरी तरफ देखके बैंकर उस कैसीर ने बोला क्याँकि मैं ड्र पुल्टा काम हो गया गल्ती होगी मुझे ये भी एकल नहीं थी मुझे भी नहीं मालूम था कि डिडी कैंसल हो सकता है लेकिन मैं तुरंथ लुटा पिटा वाक सा महसूस करके माथे पर पशीना आ गया और मुझे फीला फीला दिखाई देने लगा और मैं नीचे की तरफ आय और जब ऐसी सिच्वेशन किसी के साथ हो तो उसको उस समय पे कौन याद आता है कि अप्लाइन ये सब नो तो दोस्तों मैं आया और मैं नीचे आखे अपने अप्लाइन को फोन लगाया मेरे अप्लाइन उस टाम पे जबलपूर में थे ओंपरका जी मिस्टर ओंपरका जी तो मैं ने फोन लगाया तो हूनन नी फोन उठाया घ्र और काईक शीडंग ए और मैंने भॉला ऑला खर जी मैंने बोला जी बॉला हम मि leopard बॉल थे नी बनाने के लिए मैं आया था यूज़ वेले कॉंगरेशलिशिछ यिछ नी आज वाथ बडिया मैं आगे तो सुनों बैंक वले भाई साम ने ऐसे से बोला है, अरे बला गुर्वाल जी, कुछ नी होता ऐसे बोलने से, ऐसे बोला था लोगोंने राइट बंदू को, कि हवाईजास नहीं बनेगा, आज लोग एक हवाईजास उड़ता है कि यह समनो. एसे ही बोला था लोगोने थोमस एडिसन को कि बिजली नहीं बनेगी आज बिजली है कि नहीं है तो नो और बोला ऐसे ही बोला था लेकिन मैं भी डाइमेंड बनने वाला हूं और ग्रेवाल जी लिखवा के ले लो अगर लोग आपको ऐसे बोलते रहेंगे और आप फिर भी तो आप भी एक दिन ड्यामंड बन जाओगे, एक दिन आप भी डाइमंड बन जाओगे thank you thank you लेकिन दोस्तो बताते हैं कि थोकर खाने से sorry काजू खाने से अझाल बशेक प्लिप क्ल नहीं आती तोकर खाने से अझाल लगा था yes or no मेरे को जटका लगा था और यका कि दे को बड़ी बड़ी दिखने लगी मेरे को समझ में नहीं आई क्यों के अलगरा मेरा बहुत जादा कोई का बेक राओंड नहीं था एक तो क्रेला, उपर से प्पर से निम चड़ा, एक तो मैं फोजी जाट समझ माइगी वारट नहीं आई मैंने बोला सर सिंपल बहासा में अगर आप समझा सकते हो तो आप समझा दो अधर्वाइज कोई बात नहीं है आपकी हमारी नमस्ते तो उन्होंने एक बात बोली क्या बात बोली अब जानना जाओगे उन्होंने एक बात बोली कि ग्रेवाल दी आप यह बताओ उस बैंक वाले भाई साब को एक नमबर का वाइट मेनी एक महीने में कितना तंखा मिलता होगा मैंने बोला सर दस गयरा आजार पे महीना दो जार तीन की बात है और बोला जो हमारे आदर से हैं जिनको वाइट मनी दस गयरा हजार पे मीने मिलता है और एक आदमी को एक नमबर का वाइट मनी दस गयरा लाख रुपे मीने मिलता है कौन ज्यादा समझदार है हजार वाला या लाख वाला कि दुबारा सारे लोग बोलेंगे हजार वाला लाख वाला मैं भी आप लोगों की तरह लाख वाला ज्यादा समझदार है को समझदार है तो उसी टाइम पर उन्होंने एक बात बोली कि ग्रेवाल दी जिन्दकी आपकी है फैसला भी आपको लेना पड़ेगा लेकिन मैं लिखके देता हूँ कि आप अगर अगर हजार वाले की बाणोंगे तो अगर वाले की जिन्दकी आपकी है पैसला आपका है क्या आप करना चाते हूँ जोड कर लो थैंक्यो थैंक्यो लेकिन दोस्तों थैंक्स टू गोड और थैंक्स टू सिस्टम कि उस टाइम पे मेरे दिमाग में बात आई कि यार हजार वाले की मानुगा तो हजार वाला रहूंगा और लाख वाले की मानुगा तो लाख वाला हो जाओंगा अजार वाला तो मैं पहले ही हूँ आठ नोजार पे की मेने की नोकरी तो पहले ही कर रहा था किसके मानने चाहिए लाख वाले की और मैंने लाख वाले की म इन लोगों की आशिरवाद से, कम्पनी की बज़े से, और हमारी टीम के एक एक टाइगर की बज़े से, आज इंदर सिक्रेवाल इसी सिस्टम से, एक महिने में आठ अजार रुपे महिना नहीं कमाता, कम से कमाज की डेट में 13-14 लाख रुपे महिने कमाता है, 13-14 लाख लाख रुधों झेल से, अज भजा है, 13-26 लोगवों कि महिने काता हुङा टार दी लाखगा हला है, 12-16 लेड़कों जने कमाता है, 13-16 लिजु़ावं काता है, 13-17 वोगवों है अजल नहीं आई टोगवा सिर दोखाट लोगशार व소पे बस्यली है, 13-17 लिज़े अजूव